Welcome to Learning Mitram. आज हम क्लास टेंथ की N C E R T book का चैप्टर वन सत्ता की साझेदारी के क्वेश्चन आंसर को डिस्कस करेंगे। जिन लोगों ने इसकी थ्योरी नहीं देखी है वे पहले इसकी थ्योरी देख लें। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आप इसे आई बटन पर भी देख सकते हैं। इस क्वेश्चन आंसर का पी डी एफ भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए इसे शुरू करते हैं। जैसे कि यहाँ कहा जा रहा है, आधुनिक लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में सत्ता की साझेदारी के अलग अलग तरीके क्या हैं, इनमें से प्रत्येक का उदाहरण भी दें। आधुनिक लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में सत्ता की साझेदारी के अनेक रूप हो सकते हैं। जैसे कि हम जब चैप्टर पढ़ रहे थे तो हमने देखा था कि सत्ता की साझेदारी यानी कि लोकतंत्र के बारे में श्रीलंका में अलग तरह की सरकार थी, बेल्जियम में अलग तरह की सरकार थी और भारत में अलग तरह की सरकार थी। इसी तरीके से विश्व के अनेक देशों में लोकतंत्र का स्वरूप जो है वो अलग अलग है, लेकिन सबका आधार एक ही है, प्रजातांत्रिक शासन। चलिए अब इसे समझते हैं। शासन के विभिन्न अंगों के बीच बंटवारा। शासन के विभिन्न अंग जैसे कि विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच सत्ता का बंटवारा रहता है, जैसे कि भारत में है। इसमें सरकार के विभिन्न अंग एक ही स्तर पर रहकर अपनी अपनी शक्ति का उपयोग करते हैं। इसमें कोई भी एक अंग सत्ता का असीमित प्रयोग नहीं करता है, हर अंग दूसरे पे अंकुश रखता है। इससे विभिन्न संस्थाओं के बीच सत्ता का संतुलन बना रहता है। इसके सबसे अच्छे उदाहरण अमेरिका व भारत है। यहाँ विधायिका कानून बनाती है, कार्यपालिका कानून को लागू करती है और न्यायपालिका न्याय करती है। भारत में कार्यपालिका संसद के प्रति उत्तरदायी है, न्यायपालिका की नियुक्ति कार्यपालिका करती है और न्यायपालिका कार्यपालिका और विधायिका के कानूनों की जांच करके उस पर नियंत्रण रखती है। चलिए इन चीज़ों को समझते हैं कि शासन के विभिन्न अंगों का बंटवारा क्या कहा जा रहा है। यहाँ की जो भी प्रजातांत्रिक या लोकतांत्रिक व्यवस्था है उसका बंटवारा हम कैसे कर सकते हैं। तो जिस तरीके से भारत और अमेरिका में हमें उदाहरण देखने को मिलता है कि यहाँ सत्ता का बंटवारा जो है तीन तरीके से किया गया है, कार्यपालिका, न्यायपालिका और उसके बाद विधायिका। इन तीनों के जरिए जो है सत्ता व्यवस्था को बांटा गया। अब इसमें समझ लीजिए कि कार्यपालिका का, का कौन सा कार्य होता है, न्यायपालिका का कौन सा कार्य होता है, विधायिका क्या करती है। तो यहाँ विधायिका का सबसे पहला काम है कानून बनाना, और कार्यपालिका क्या करती है, कानून को लागू करने का प्रयास करती है, और न्यायपालिका क्या करती है, जैसे कि नाम से ही हम इसे देख सकते हैं कि न्याय करने का काम करती है। आपको भारत में और अमेरिका में ऐसी ही जो है शासन के बंटवारे की स्थिति आपको देखने को मिलेगी और अमेरिका में भी। चलिए अब दूसरे पॉइंट पर चलते हैं, सरकार के विभिन्न स्तरों में बंटवारा। हम जानते हैं कि जैसे भारत में सरकार के विभिन्न स्तरों में आप बंटवारा देखते होंगे कि राज्य की सरकारें अलग अलग होती हैं और केंद्र की सरकारें अलग अलग होती हैं। केंद्र सरकार क्या करती है, तो राज्य सरकार से सबसे पहले ये ऊपर होती है और उस पर जो है अपना अधिकार रखती है, ताकि जो भी राज्य सरकारें हैं वो अपने अपने काम के ब्यौरे को क्या करे तो केंद्र सरकार को सौंपे। अब चलिए इसे समझते हैं यहाँ क्या कहा जा रहा है। पूरे देश के लिए एक सरकार होती है जिसे केंद्र सरकार कहा जाता है, जैसे कि मैंने आपको बताया।
संघ सरकार उसे कहते हैं। फिर प्रांत या क्षेत्रीय स्तर पर सरकारें अलग अलग बनती है, जिन्हें अलग अलग नाम से पुकारा जाता है। भारत में इन्हें राज्य सरकार कहते हैं। इस सत्ता के बंटवारे वाले देशों में संविधान में इस बात का स्पष्ट उल्लेख है कि केंद्र और राज्य सरकारों के बीच सत्ता का बंटवारा किस तरह होगा। सत्ता के ऐसे बंटवारे को ऊर्ध्वाधर वितरण कहा जाता है। भारत में केंद्र और राज्य के अतिरिक्त स्थानीय सरकारें भी काम करती हैं। इनके बीच सत्ता के बंटवारे के विषय में संविधान में स्पष्ट रूप से लिखा गया है, जिससे विभिन्न सरकारों के बीच शक्तियों को लेकर कोई भी तनाव न हो। चलिए इसे समझते हैं कि सरकार के विभिन्न स्तरों में बंटवारा क्यों किया जाता है। मान लीजिए कि हमारा भारत ही देश हो गया या अमेरिका के ही बारे में अगर हम बात करते हैं तो वहाँ की आबादी, जैसे कि भारत की आबादी एक सौ तीस करोड़ है, तो यहाँ काफ़ी बड़ी जनसंख्या, उसको अकेले सर, केंद्र सरकार कंट्रोल नहीं कर सकती है। इसीलिए केंद्र सरकार के जरिए जो है उनतीस राज्यों में जो है अलग अलग राज्य सरकारों को काम सौंपा जाता है। चूँकि हम अगर कोई काम बांट लेते हैं और अलग अलग व्यक्तियों को देते हैं तो वो कम समय में आसानी से हो सकते हैं। वहीं अगर एक आदमी पूरे काम को अकेले करता है तो उसे बहुत समय लग सकता है। तो हम समय की बचत करते हुए और काम को महत्वपूर्ण स्थान देते हुए क्या कर सकते हैं, तो मतलब जो भी सर, केंद्र सरकार और राज्य सरकार है उसमें काम का बंटवारा कर सकते हैं। इससे एक तो प्रक्रिया भी आसान हो जाएगी और उसके बाद जो है कार्य भी कार्य भी क्या होगा तो सरलतापूर्वक आसानी से हो सकता है। अब चलिए इस बात इसमें क्या होता है कि किसी भी तरीके से न तो राज्य सरकार को तनाव होता है और न ही केंद्र सरकार को। अब चलिए तीसरे पॉइंट पे बढ़ते हैं कि क्या कहा जा रहा है, विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच सत्ता का बंटवारा। कुछ देशों के संविधान में इस बात का प्रावधान है कि सामाजिक रूप से कमजोर समुदाय और महिलाओं को विधायिका प्रशासन में हिस्सेदारी दी जाए। लोग स्वयं को शासन से अलग न समझने लगे। अल्पसंख्यक समुदायों को भी इसी तरीके से सत्ता में उचित स्थान मिले। बेल्जियम में सामुदायिक सरकार इस व्यवस्था का अच्छा उदाहरण है। चलिए इसको समझते हैं कि विभिन्न समुदाय सामाजिक समूहों के बीच सत्ता का बंटवारा का क्या कारण है। जैसे कि हमने जब चैप्टर पढ़ा था तो उसके अंतर्गत क्या देखा था कि बेल्जियम में जो है अलग अलग भाषा के लोग रहते हैं। यहाँ जर्मन भाषा बोलने वाले, फ्रांसीसी भाषा बोलने वाले लोग जो हैं वो अलग अलग थे। तो यहाँ पे क्या किया गया, उनकी स्थिति को देखते हुए यहाँ पर जो है अलग अलग भाषाओं के जरिए जो है संविधान में सारे भाषाओं को मान्यता दी गई। उसके अलावा जो है सरकार का बंटवारा सब लोगों में किया गया ताकि जो है हमें भविष्य में किसी भी तरीके की दिक्कत ना हो और हम क्या कर सके, तनाव की स्थिति पैदा ना हो, आपस में नहीं लड़े। तो आप बेल्जियम के इस उदाहरण से समझ सकते हैं कि सामाजिक समूहों के बीच जो है वो सत्ता का बंटवारा होता है। उसके अलावा चलिए हम भारत का अगर उदाहरण ले लें तो हम जानते हैं कि भारत में बहुत सारी जातियाँ हैं। यहाँ बहुत सारे लोग अलग अलग भाषा बोलते हैं, सबके रहन सहन अलग है, खान पान अलग है, धर्म भी अलग है, जाति भी अलग है। तो हमारे यहाँ संविधान की पुस्तक में क्या कहा गया है कि सर्वधर्म, इसका अर्थ यह है कि सभी को अपना धर्म मानने के लिए जो है यहाँ किसी भी तरीके की बंदिश नहीं है, सब लोग अपने अनुसार धर्म को ग्रहण कर सकते हैं और धर्म का पालन कर सकते हैं। जिस समय सम्राट अशोक हमारे यहाँ के राजा थे और अकबर, उन्होंने किसी भी तरीके से जो है धर्म में हस्तक्षेप नहीं किया। और यह प्राचीन समय से ही चली आ रही रीति है कि भारत में कभी भी धर्म के लिए, धर्म के नाम पर किसी भी तरीके का हस्तक्षेप नहीं किया गया है। एक तो यहाँ विभिन्न जातियाँ रहती हैं, तो इस कारण जो है विभिन्न धर्म के लोग भी यहाँ बसते हैं और किसी भी तरीके से संविधान की पुस्तक में ऐसा नहीं लिखा गया है कि सबको एक ही धर्म मानना है। सब अपने अनुसार क्या कर सकते हैं, धर्म मान सकते हैं और अपने अनुसार जो है किसी भी ईश्वर की पूजा कर सकते हैं। तो यही था विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच सत्ता का बंटवारा, ताकि जो है जितने भी धर्म के लोग होते हैं या जितने भी भाषा भाषी लोग होते हैं उनको जो है एकत्रित करने का काम, या वे समझें कि जब भी सत्ता में मतलब जो भी लोग हैं राजनीतिक तौर पर जितने भी नेता हैं उनमें उनके भी लोग शामिल हैं, मतलब किसी भी तरीके से धर्म या जाति के आधार पर यह बंटवारा नहीं किया गया है। अब चलिए आगे समझते हैं राजनीतिक दलों व दबाव के बीच सत्ता का बंटवारा। लोकतांत्रिक व्यवस्था में सत्ता बारी बारी से अलग विचारधारा और सामाजिक समूहों वाली पार्टियों के हाथ आती जाती है। लोकतंत्र में हम व्यापारी, उद्योगपति, किसान और औद्योगिक मजदूर जैसे संगठित हित समूह को भी देखते हैं। सरकार की विभिन्न समितियों में सीधी भागीदारी करने या नीतियों पर अपने सदस्य वर्ग के साथ लाभ के लिए दबाव बनाने में ये समूह सत्ता में भागीदारी करते हैं। अमेरिका इसका अच्छा अच्छा उदाहरण है। वहाँ दो राजनीतिक दल है जो चुनाव लड़कर सत्ता प्राप्त करना चाहते हैं। दबाव समूह चुनावों के समय चुनाव जीतने के बाद राजनीतिक दलों की आर्थिक मदद करके सार्वजनिक नीतियों को प्रभावित करके सत्ता में भागीदारी निभाते हैं। चलिए अब इसे समझते हैं कि राजनीतिक दलों व दबाव समूहों द्वारा सत्ता का बंटवारा किस प्रकार होता है। हम अगर मान लीजिए सबसे अच्छा उदाहरण अगर हम भारत का देना चाहें तो यहाँ पे बहुत सारी पार्टियां हैं। लोग क्या करते हैं, अपनी पार्टियों को अपने अनुसार जो भी उनके हित में होता है वो उनको चुनते हैं वोटिंग के जरिए, और जो भी मतलब जो भी निर्वाचन करता है, जिनको भी ज़्यादा वोट प्राप्त होता है वो ही क्या करते हैं तो सत्ता की भागीदारी जो है वो संभालते हैं। तो हमारे यहाँ तो बहुत सारी पार्टियां हैं जिस कारण जो है वोट जिनको ज़्यादा पड़ते हैं वही लोग जीतते हैं। लेकिन इसका अच्छा उदाहरण अमेरिका, अमेरिका में केवल जो है दो ही तरीके की पार्टी है जिस पर ज़्यादा दबाव नहीं है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा वोट जो है उन्हीं दोनों में देना है। वहाँ पे किसी भी तरीके से बहुत सारी पार्टियाँ आपको देखने को नहीं मिलेंगी। तो राजनीतिक दलों में क्या होता है, दबाव समूह के कारण सत्ता का बंटवारा कर दिया जाता है, जिससे कभी कभी ऐसी स्थिति हमें देखने को मिलती है कि राजनीतिक व्यवस्था में झगड़े लड़ाई भी कभी ना कभी इसके कारण बन जाते हैं, जैसे कि जाति और धर्म के नाम पर। चलिए आगे समझते हैं, दूसरे क्वेश्चन पर चलते हैं कि भारतीय संदर्भ में सत्ता की हिस्सेदारी का एक उदाहरण देते हुए एक युक्तिपरक और नैतिक कारण बताएं। भारत के बारे में कहा जा रहा है कि जो सत्ता की साझेदारी है इसका भी एक उदाहरण दीजिए और युक्तिपरक और नैतिक कारण बताइए। भारत में सत्ता का बंटवारा सरकार के विभिन्न स्तरों के बीच हुआ है, जैसे केंद्र सरकार और राज्य सरकार और स्थानीय सरकार। हम जानते हैं कि भारत में सबसे शक्तिशाली जो है वो केंद्र सरकार है, उसके बाद राज्य सरकार और फिर स्थानीय सरकार। चलिए इसे समझते हैं। ऐसे कि भारत काफ़ी बड़ा क्षेत्र है, इस पर अकेले शासन करना संभव तो नहीं है, इसलिए केंद्र सरकार यहाँ बनाई गई है। और चूंकि उनतीस राज्य हैं तो वहाँ पे अलग अलग राज्यों के जो सी एम होते हैं उनको यह अधिकार दिया गया। वो भी जितने भी काम वगैरह होते हैं उन सब चीज़ों का देख रेख करके वो केंद्र सरकार को इसकी रिपोर्ट सौंपते हैं। अब जो सी एम होते हैं उनको रिपोर्ट कौन सौंपता है, तो जितने भी वार्ड के कमिश्नर होते हैं, एम एल ए वगैरह भी हो गए, इन लोग क्या ये लोग क्या करते हैं तो जितने भी डिस्ट्रिक्ट वगैरह हो गए उन चीज़ों की देखभाल और उन चीज़ों की रिपोर्ट जो है वो सी एम को सौंपते हैं और सी एम जो है वो पी एम को सौंपते हैं। तो इसी तरीके से क्या होता है कि भारत में सत्ता का बंटवारा दिया गया है, पहला केंद्र सरकार, दूसरा राज्य सरकार और तीसरा स्थानीय सरकार जो हमारे स्थान के आसपास होते, जैसे कि वार्ड कमिश्नर, एम एल ए, यही सब। युक्तिपरक कारण क्या है कि भारत एक घनी आबादी वाला देश है, एक सौ तीस करोड़ की आबादी है। पूरे देश के लिए एक ही सरकार के द्वारा कानून बनाए बनाना, शांति तथा व्यवस्था बनाना संभव नहीं है, इसलिए सरकार को विभिन्न स्तरों में बांट दिया गया और उनके बीच कार्यों का बंटवारा किया गया है। संविधान में लिखित रूप से यह दिया गया जिससे कि सरकारें बिना झगड़े के लोगों के हितों को ध्यान में रखकर शासन कर सके, क्योंकि इतने बड़े भारत को अकेले कंट्रोल करना ये संभव नहीं है। इसीलिए यहाँ पे राज्य सरकारें क्या करती हैं तो काम का बंटवारा करती हैं। सभी राज्यों के जितने भी नेतागण होते हैं वो उन उनको उनकी देखभाल करते हैं और उसकी रिपोर्ट जो है वो पी एम को सौंपते हैं। इसमें किसी भी तरीके से झगड़े लड़ाई की संभावना नहीं होती और नहीं तनाव होता। नैतिक कारण क्या है कि लोकतंत्रीय देशों में सत्ता का बंटवारा जरूरी है। यदि एक ही प्रकार की सरकार होगी तो वो निरंकुश हो जाएगी और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की भागीदारी शासन में नहीं हो पाएगी, जो लोकतंत्र के लिए जरूरी है। इसलिए भारत में विभिन्न स्थलों पर सरकारों का वर्गीकरण कर दिया गया। नैतिक कारण यह भी है कि जिस तरीके से हमने बहुत सारा लोकतंत्र का इतिहास पढ़ा और हम जानते हैं कि प्राचीन समय में राजनीतिक व्यवस्था मौजूद थी जिसके कारण काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होती थी। राजा तो एक पूरी तरीके से प्रशासन को नहीं देख पाता था, कहीं ना कहीं कमियां रह जाती थी। इस कारण भारत जैसे देश में जिसमें विभिन्नताएं बहुत ज़्यादा पाई जाती हैं वहाँ पे यह आवश्यक है कि काम का बंटवारा कर दिया जाए। इसलिए हमारी संविधान की पुस्तक में भी यह लिखा गया है कि जितने भी राज्य हैं उनका कार्य का बंटवारा राज्य सरकारों को सौंप दिया जाना चाहिए और राज्य सरकारें क्या करेंगी तो स्थानीय सरकारों को जो है काम का बंटवारा कर देंगी, वो सारे के सारे काम करके जो है राज्य सरकार को सौंपेगी, राज्य सरकार केंद्र सरकार को सौंपेगी। तो चलिए आप इसे अच्छे से समझ गए होंगे कि युक्तिपरक कारण और नैतिक नैतिक कारण क्या है जिसके कारण जो है भारत का बंटवारा केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार के अंतर्गत किया गया। अब तीसरे क्वेश्चन पे आते हैं। इस अध्याय को पढ़ने के बाद तीन छात्रों ने अलग अलग निष्कर्ष निकाले। आप इससे सहमत हैं तो अपना जवाब करिए पचास शब्दों में। देखिए यहाँ पे तीन छात्र हैं जिन्होंने इस अध्याय को पढ़ने के बाद लोकतंत्र के बारे में निष्कर्ष निकाला है। थम्मन जो कहता है कि जिन समाजों में क्षेत्रीय भाषा और जातीय आधार पर विभाजन हो वही सत्ता की साझेदारी जरूरी है। मथाई बोलता है कि सत्ता की साझेदारी सिर्फ ऐसे देशों के लिए उपयुक्त है जहाँ क्षेत्रीय विभाजन मौजूद हो। और ओसेफ बोलता है कि हर समाज में सत्ता की साझेदारी जरूरी है, भले ही वह छोटा हो या उसमें सामाजिक विभाजन न हो। चलिए आपको इसमें कौन सा उपयुक्त कारक लगा आप समझें, पहले एक एक करके समझा दिए जाते हैं इन चीज़ों को। थम्मन जो कि क्या कहता है कि समाज में ऐसे बंटवारा करना चाहिए जहाँ पर क्षेत्र के आधार पर, भाषा के आधार पर और जा, जाति के आधार पर विभाजन हो।
तो यह सत्ता की साझेदारी जरूरी है। लेकिन चलिए इनकी बात भी सही है, लेकिन अगर हम इन चीज़ों के जरिए जो है सत्ता का बंटवारा कर दे तो कभी ना कभी हमें स्थिति देखने को मिलेंगी ही कि इतनी सारी चीज़ों को एकत्र करना मुश्किल हो जाएगा। अलग जाति के लोग, अलग भाषा के लोग और अलग धर्म के लोगों के आधार पर सत्ता का बंटवारा हम नहीं कर सकते हैं। यह लोकतंत्र है, यहाँ पे सबको दिया गया है मान्यता, लेकिन धर्म, जाति या क्षेत्र के आधार पर हम इसको अलग थलग नहीं रख सकते हैं। वो भारत के लिए उपयुक्त नहीं है, हो सकता है जिसे बेल्जियम देश के लिए उपयुक्त हो और किसी भी देश के लिए उपयुक्त हो सकते हैं। इसके अलावा मथाई सत्ता की साझेदारी सिर्फ ऐसे देशों में जहाँ पे क्षेत्रीय विभाजन हो, मतलब मथाई बोलता है अपने निर्णय के अनुसार कि देश के लिए कैसी व्यवस्था उपयुक्त हो जहाँ पे क्षेत्रीय विभाजन हो, मतलब क्षेत्र के आधार पर, जैसे कि कोई भी अगर देश है तो उसको क्षेत्र के आधार पर बांट बांट देना चाहिए और उसके बाद जो है सत्ता में भागीदारी करनी चाहिए। ओसेफ बोलता है कि हर समाज में सत्ता की भागीदारी साझेदारी क्या है, जरूरत है। अब ओसेफ का कथन यहाँ बहुत ही उचित है क्योंकि वो छोटे या बड़े दोनों चीज़ों के बारे में बताता है कि छोटा स्थान हो या बड़ा स्थान हो वहाँ पे सामाजिक विभाजन ना हो। अगर सामाजिक विभाजन होता है तो झगड़े का कारण बनेगा। जैसे मान लीजिए कि अगर हम सरकार को दो भागों में बांट देते हैं तो वहाँ झगड़ा होना स्वाभाविक है, क्योंकि पहला जो जो भी पार्टी रहेगी वो दूसरे पार्टी से किसी न किसी बात पर खफा ही रहेगी, तो इसी कारण झगड़ा होना स्वाभाविक है और सामाजिक विभाजन नहीं होना चाहिए। चलिए ओसेफ के मत को समझते हैं डिटेल में। हम ओसेफ के निष्कर्ष से सहमत है कि हर समाज में सत्ता की साझेदारी जरूरत है, भले ही छोटा हो या बड़ा, उसमें सामाजिक विभाजन ना हो। सामाजिक विभाजन झगड़े का कारण बन सकता है क्योंकि सत्ता का बंटवारा लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के लिए ठीक है। सत्ता की साझेदारी वास्तव में लोकतंत्र की आत्मा होती है। लोकतंत्र का मतलब होता है जो लोग शासन व्यवस्था के अंतर्गत है उनके बीच सत्ता को बांटा जाए और ये लोगों में इस ढर्रे में हो। वैध सरकार वही है जिसमें अपनी भागीदारी के माध्यम से सभी समूह शासन व्यवस्था से जुड़ते हैं। तो ओसेफ के निष्कर्ष के अनुसार जो बड़े भी साम्राज्य है या छोटे साम्राज्य हैं सभी में क्या करना चाहिए, तो बंटवारा करना जरूर चाहिए लेकिन सामाजिक विभाजन नहीं करना चाहिए। सबके हितों को ध्यान में रखना चाहिए, इस तरह की शासन व्यवस्था लानी चाहिए, क्योंकि लोकतंत्र का मतलब क्या होता है कि साझेदारी वास्तव में लोकतंत्र की आत्मा है। हम साझेदारी मतलब संयम से रहें, मिलजुल कर काम करें, भाईचारे, बंधुत्व और एकता की भावना को रखें। जिस तरीके से भारतीय प्रस्तावना के अंतर्गत कहा गया है भारत में कि हम सब क्या है, आपस में प्रेम करें, उसके बाद भाईचारे और बंधुत्व की भावना बनाए रखें। कभी किसी व्यक्ति को अगर दिक्कत हो तो हम उनकी सहायता करें, तो बदले में वे भी हमारी सहायता कभी ना कभी करेंगे ही। तो इस तरीके से हमें क्या करना चाहिए कि वैध सरकार वैसी होनी चाहिए जिसमें सभी समूहों की भागीदारी हो, न कि किसी एक या दो की। अब चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बेल्जियम में ब्रुसेल्स के निकट जो स्थित है शहर मर्चटेम के मेयर ने अपने यहाँ स्कूलों में फ्रेंच बोलने पर रोक लगा दी। रोक को सही बताया। उन्होंने कहा कि डच भाषा बोलने वाले लोग को फ्लेमिश शहर के लोगों से जुड़ने में मदद मिलेगी। क्या आपको लगता है कि यह फैसला बेल्जियम की सत्ता की साझेदारी व्यवस्था की मूल भावना से मेल खाता है? जवाब करीब पचास शब्दों में लिखें। स्कूल में फ्रेंच बोलने पर लगी रोक सही बताना बेल्जियम की सत्ता भागीदारी व्यवस्था की मूल भावना के खिलाफ है, क्योंकि हमने पहले भी जाना था यहाँ पे फ्रेंच भाषा के लोग बोलने वाले या जर्मनी भाषा के लोग बोलने वाले थे। यहाँ पे सत्ता की भागीदारी जो है सभी के लिए समानांतर रूप से की गई थी। तो यहाँ किसी भी तरीके से जो है सरकार को हक नहीं है कि स्कूल में वो फ्रेंच भाषा बोलने को कंपलसरी कर दे, और अगर कोई दूसरी भाषा बोलता है तो क्या करे, उसका विरोध करे या उसको दूसरे जगह पढ़ने को कहा जाता है। उन्होंने कहा कि डच भाषा बोलने वाले लोग इसे फ्लेमिश शहर के जुड़ने में मदद मिलेगी। इसका अर्थ है कि बेल्जियम में जो व्यवस्था अपनाई उसमें सभी भाषाओं के लोगों को समान अधिकार देने चाहिए, न कि केवल फ्रेंच भाषा के लोगों को। उसके अलावा इसलिए स्कूल में फ्रेंच बोलने पर रोक लगाना सही नहीं है, क्योंकि ऐसा करने से फ्रेंच भाषाई लोगों की भावनाओं का हनन होता है और भी बहुत सारे जो भाषाई लोग हैं यहाँ पे उनका भी क्या हो जाएगा, हनन हो जाएगा। तो हमें ऐसी प्रवृत्ति नहीं अपनानी चाहिए कि किसी एक भाषा को सर्वधर्म घोषित कर देना चाहिए। अब चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। नीचे दिए गए उदाहरणों को गौर से पढ़ें और इसमें सत्ता की साझेदारी जो युक्तिपरक कारण बताए गए हैं किसी एक का चुनाव करें। चलिए इसे पढ़ते हैं और समझते हैं, और जो आपको अच्छा लगा आप उन चीज़ों का भी चुनाव करें और हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। महात्मा गांधी के सपनों को साकार करने और संविधान निर्मा निर्माताओं की उम्मीदों को पूरा करने के लिए हम पंचायतों को अधिकार देने की जरूरत है। पंचायत राज ही वास्तविक लोकतंत्र की स्थापना करता है। यह सत्ता उन लोगों के हाथों में सौंपता है जिनके हाथों में से होना चाहिए। भ्रष्टाचार को कम करने और प्रशासनिक कुशलता को बढ़ाने का एक उपाय है पंचायतों को अधिकार देना। जब विकास की योजना को बनाने और लागू करने में लोगों की भागीदारी होती है तो इन योजनाओं पर उनका नियंत्रण बढ़ेगा। इस भ्रष्ट बिचौलियों को खत्म किया जा सकेगा। इस प्रकार पंचायती राजतंत्र लोकतंत्र को की नींव को मजबूत करेगा। इस उदाहरण में बताया गया है कि पंचायत के स्तर पर सत्ता का बंटवारा जरूरी है, क्योंकि इससे भ्रष्टाचार कम होगा और प्रशासनिक कुशलता बढ़ेगी। चलिए पहले इसे समझते हैं कि महात्मा गांधी का सपना था कि भारत जो है वो भ्रष्टाचार मुक्त हो। चलिए हम इस बात को समझते हैं कि गाँव में जो पंचायत की सरकार होती है, मान लीजिए कि वहाँ के केवल एक सरकार और पूरे गांव पर नियंत्रण करती है, तो उसके लिए एक तो कठिन हो जाएगा, ऊपर से बीच में इतने सारे लोग होंगे जो किसी न किसी तरीके से घूस लेंगे और भ्रष्टाचार फैलाएंगे। तो हमें क्या करना चाहिए, गांव की व्यवस्था को पंचायती स्तर पर बांट देना चाहिए। सभी गांव की मुखिया और पंचायतें जो है वो अलग अलग होंगी, गांव को अलग अलग टुकड़ों में बांट देना चाहिए ताकि यहाँ पे शासन व्यवस्था जो है करना आसान हो जाए और भ्रष्टाचार जैसी नीति जो है वो पनप ना पाए। उसके बाद है पंचायतों के अधीन आम लोग जो है स्वयं अपने विकास की योजनाएं बनाएंगे और उन्हें लागू करने के पीछे भ्रष्ट बिचौलियों को समाप्त किया जा सकता है। अगर हम पंचायत बनाते हैं, जिसका अर्थ होता है पंच, यानी कि पंच हम उसे बनाते हैं जिस पर ईश्वर का हाथ होता है, क्योंकि वो जो भी फैसला लेगा वो सबके हित में लेगा। इसलिए पंचायत का निर्माण करना आवश्यक है ताकि भ्रष्टाचार को रोका जा सके। जब स्थानीय लोग स्वयं योजना बनाएंगे तो उनकी समस्याओं का समाधान शीघ्र होगा, क्योंकि पंचायत में आपको सब लोगों की बातें सुनी जाती है। जिस भी लोगों का तर्क सबसे अधिक अच्छा होता है उनके ही साथ जो है पंचायत चलती है, उस पर विचार करती है और उन मामलाओं को सुनती भी है।
अब चलिए आगे बढ़े, क्योंकि किसी स्थान पर विशेष की समस्या वहाँ के लोग भली भांति समझते हैं। इसका अर्थ क्या है कि लोगों में अगर समस्या है तो लोग उसके बारे में अपना मत दे सकते हैं कि आप इस समस्या का समाधान ऐसे करें। तो एक व्यक्ति अगर पंचायत में है तो उसके अलावा जितनी भी जनता है उनसे वो बहुत सारी समस्याओं पर विचार कर सकते हैं और उनके हल भी आसानी से ढूंढे जा सकते हैं, क्योंकि अगर समस्या वहीं से उठी है तो जवाब भी वहीं के लोग देंगे और इसका निर्णय भी वही लोग करेंगे। इस प्रकार विकास करने के लिए जरूरी है कि पंचायतों को अधिकार सौंपा जाए, जिससे लोकतंत्र की नींव क्या होगी, मजबूत होगी। इसीलिए हमें क्या करना चाहिए, पंचायती सरकार बनाने पर जोर देना चाहिए। अब आगे समझते हैं, सत्ता के बंटवारे के प्रश्न और विपक्ष में कई तर्क दिए जाते हैं। इनमें जो तर्क है सत्ता के बंटवारे के पक्ष में है, उन्हें पहचान कर नीचे दिए कोड से अपना उत्तर का चुनाव करें। चलिए आप इन चीज़ों को पढ़े कि सत्ता का बंटवारा कैसे हो सकता है, हम इन चीज़ों को बारीकी से समझते हैं, उसके जो आपको अच्छा लगे और जो सटीक हो आप उसका आंसर करें। विभिन्न समुदायों के बीच टकराव को कम करती है सत्ता के बंटवारे जी। पक्षपात का अंदेशा क्या होता है, कम होता है, ये भी सही है। निर्णय लेने की प्रक्रिया को अटका देती है, गलत है। विविधताओं को अपने में समेट लेती है, गलत है। अस्थिरता को आपसी फूट को बढ़ाती है, गलत है। सत्ता में लोगों की भागीदारी बढ़ाती है, सही है। देश में एकता को कमजोर करती है, ये जो है गलत है। तो आपको इनमें से कौन सही लगे और कौन गलत लगे उसके आधार पर आप चुनाव कर सकते हैं। यहाँ पे जो है कुछ म्यूजिक की तरीके से सारे गामा पा दिया हुआ है, आपको जो भी सही लगता है आप उसमें चुनाव करें। तो इसमें जो सही आंसर है वो हो जाएगा क, ख, ग और च। चलिए इसे हम एक बार समझते हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा, क, उसके बाद आपको ख, फिर आपको हो जाएगा घ और च। क, ख, घ और च। इसे समझते हैं अब हम अच्छे से कि विभिन्न समुदायों के बीच टकराव को कम करती है, यह सही है। सत्ता की दृष्टि से पक्षपात का अंदेशा कम करती है, ये भी सही है, क्योंकि किसी भी तरीके से पक्षपात नहीं किया सकता, सबका जो निर्णय होगा वो समानांतर रूप से होगा। विविधताओं को अपने में समेट लेती है कि किसी भी तरीके से यहाँ पे धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे झगड़ा ना हो। और जैसे कि भारत में अलग अलग विविधताओं के लोग रहते हैं, तो यहाँ पे जो संविधान है उसके अनुसार क्या है, सब में एकता का प्रतीक हमें देखने को मिलता है। सत्ता में लोगों की भागीदारी जो है यह बढ़ाती है, लोग इंटरेस्ट लेते हैं और जानते हैं कि सत्ता जो है वो कैसे जो है बांटी गई है और किसके लिए उपयुक्त है, तब लोग सब सहमत होते हैं, तब जो है वोट के द्वारा जो है सरकारें चुनी जाती हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बेल्जियम और श्रीलंका की सत्ता में साझेदारी की व्यवस्था के बारे में निम्नलिखित बयानों पर विचार करें। चलिए इसे समझते हैं एक एक करके, उसके बाद समझते हैं और तब जानते हैं कि इसमें क्या कहा जा रहा है। बेल्जियम में डच भाषी बहुसंख्य लोगों ने फ्रेंच भाषी अल्पसंख्यकों पर अपना प्रभुत्व जमाने का प्रयास किया। नहीं, ये गलत है, क्योंकि बेल्जियम में आ, सभी भाषा के लोगों को अधिकार दिया गया था। उसके बाद सरकार की नीतियों ने सिंहली बहुसंख्यकों का प्रभुत्व बनाए रखने का प्रयास किया, ये बात श्रीलंका की सही है। उसके बाद है अपनी संस्कृति और भाषा को बचाने के लिए शिक्षा तथा रोजगार में समानता के अवसर के लिए श्रीलंका में तमिलों ने सत्ता को संघीय ढांचे में बांटने की मांग की। यह भी सही है क्योंकि जिस समय सिंहली अपने आप को मतलब बहुत बता रहे थे और वर्चस्व अपना दिखा रहे थे कि जिसकी संख्या बहुत होगी वही यहाँ की सरकारें चुनी जाएंगी, उन्हीं का ही वर्चस्व स्थापित होगा। लेकिन तमिल ये बात मानने को तैयार नहीं थे। वे किसी भी तरीके से अपने अस्तित्व को खोना नहीं चाहते थे और वे कह भी रहे थे कि ढांचे का बंटवारा जो है वो समानांतर रूप से होना चाहिए सिंहली और तमिल दोनों भाषाओं में, क्योंकि तमिलों की संख्या कम थी इसीलिए सिंहली जो है उसको दबाने का प्रयास कर रहे थे। उसके अलावा बेल्जियम में एकात्मक सरकार की जगह संघीय शासन व्यवस्था लाकर मुल्क भाषा के आधार पर टूटने से बचा लिया। यह भी बिल्कुल सही है कि जिस तरीके से श्रीलंका का उदाहरण हमें देखने को मिला कि तमिल और सिंहली भाषा के लोग आपस में लड़ रहे हैं, वैसा बेल्जियम में नहीं हुआ। बेल्जियम में एकात्मक सरकार की जगह जो है संघीय सरकार बनाई गई। वहाँ जितने भी भाषा के लोग रहते थे, डच, फ्रांसीसी और जर्मन भाषी के लोग, उन सबको जो है बराबर मान्यता दी दे दी गई और किसी भी तरीके से तनाव या झगड़े की स्थिति उत्पन्न न हो, इन चीज़ों को लागू किया गया। तो हमारा यहाँ आंसर क्या हो जाएगा, ख, ग और घ। आप इसे नोट कर ले, वैसे आपको इसका पी डी एफ तो मिल ही जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। सूची यहाँ दी गई है एक और सूची दी गई है दो। सूची एक में है सत्ता के बंटवारे के स्वरूप, सूची दो में है शासन के स्वरूप। इसमें आपको मेल करना और कोड के सहारे जो है इसका उपयोग करना। चलिए हम इसे समझते हैं और उसके बाद इसका अध्ययन करते हैं। सरकार के विभिन्न अंगों के बीच सत्ता का बंटवारा होगा तो सामुदायिक सरकार, अधिकारों का वितरण, गठबंधन सरकार या संघीय सरकार। तो एक का आंसर क्या हो जाएगा, ख, अधिकारों के लिए वितरण, क्योंकि सरकार के विभिन्न अंगों के बीच बंटवारा क्या होता है, जितने भी अधिकार है उनको बांट दिया जा सके और आसानी से शासन व्यवस्था को चलाया जा सके। उसके बाद सेकंड देखते हैं, विभिन्न स्तर की सरकारों के बीच अधिकारों का बंटवारा। इसका आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, संघीय सरकार। अब चलिए इस विभिन्न स्तर के सरकारों के बीच अधिकारों का बंटवारा क्या है कि इसे संघ की सरकार बना दी जाती है, मतलब अलग अलग संघ में बांट दिया जाता है, तब उस पर क्या करती है, केंद्र सरकार शासन करती है। अब चलिए आगे समझते हैं। तीसरा, विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच सत्ता की साझेदारी क्या हो जाएगी, सामुदायिक सरकार, क्योंकि हम यहाँ पे समुदाय का ख्याल रखते हैं और तत्पश्चात क्या करते हैं, सामाजिक समूहों में सत्ता की भागीदारी जो है वो बढ़ाते हैं। उसके बाद दो या दो से अधिक दलों के बीच साझेदारी, इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसको हम गठबंधन की सरकार कहते हैं। चलिए इसे समझते हैं कि गठबंधन की सरकार क्या होती है। मान लीजिए कि कहीं अगर चुनाव हो रहा है और वहाँ दो पार्टी, चलिए अमेरिका का उदाहरण लेते हैं कि वहाँ पे दो पार्टियां हैं, तो अगर किसी भी तरीके से क्या होता है कि वोट में कमी हो जाती है या बराबर का वोट मिल जाता है, तो हम क्या कर सकते हैं, हम जितने भी वोट हैं उन दोनों को मिलाकर गठबंधन की सरकार बना सकते हैं। मतलब जो भी सरकार बनेगी वो आपस में चीज़ों का बंटवारा करेंगी, काम का बंटवारा करेंगी आसानी से, ताकि वे इन चीज़ों को बांट लें। चलिए एक उदाहरण और लेते हैं, जैसे कि भारत में बहुत सारे राज्य हैं, वहाँ कभी कभी हमें ऐसा देखने को मिलता है कि जब भी केंद्र और राज्य स्तर पर चुनाव होते हैं तो जिन लोगों को मतलब थोड़ी सी वोट की कमी होती है उनके साथ दूसरी पार्टियां जुड़ जाती हैं। ऐसे मान लीजिए कि अगर बिहार में आपको नीतीश कुमार की सरकार है और वहाँ पे अगर किसी वोट में कमी हो रही है तो बीजेपी उसे थोड़ा सा योगदान दे सकती है और दोनों की मिली जुली सरकार इस तरीके से बन सकती है। हमें बहुत जगह गठबंधन सरकार को देखने का उदाहरण मिलता भी है। अब चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। सत्ता की साझेदारी के बारे में दो बयानों पर गौर करें और नीचे नीचे दिए गए कोड के आधार पर जवाब दे। जैसे कि यहाँ पे कहा जा रहा है सत्ता की साझेदारी लोकतंत्र के लिए लाभकारक है, यह बिल्कुल सही है। इससे सामाजिक समूह में टकराव का अंदेशा घटता है, यह भी सही है, क्योंकि सत्ता की साझेदारी अगर हम बांट देते हैं अलग अलग वर्गों में तो क्या हो जाएगा, तो सबसे पहले तो यहाँ पे आसान हो जाएगा कार्य, और यह क्या होगी, लोकतंत्र के लाभकारी ही साबित होगी और सामाजिक समूह में किसी भी तरीके का टकराव नहीं होगा। मान लीजिए कि अगर हम केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच काम का बंटवारा करते हैं और स्थानीय सरकार के बीच काम का बंटवारा करते हैं, तो जो भी स्थानीय सरकार होती है वो सबको लेकर चलती है, मतलब किसका क्या योगदान है, किसको क्या कमी है, उन चीज़ों की देखरेख करती है और उसके बाद वो सी एम के पास भेजते हैं और फिर से सी एम जो है वो पी एम के पास भेजते हैं। तो इसी तरीके से काम का बंटवारा जो है वो चलता रहता है और सामाजिक समूह के टकरावों का अंदेशा भी क्या होता है, घटते रहता है। मान लीजिए कि अगर राज्य सरकारें नहीं होती या स्थानीय सरकारें नहीं होती और केवल केंद्र सरकार को काम करना पड़ता, तो इस बीच जो है बहुत सारे जितने भी वर्ग हैं उनमें झगड़े लड़ाई की संभावना अधिक ज़्यादा बढ़ जाती, क्योंकि केंद्र सरकार अकेले ही होती और वो पूरी तरीके से काम का वहन नहीं कर पाती। तो इसमें दोनों कथन सही है और वह दोनों कथन सही है। चलिए आप इन चीज़ों को तो समझ गए होंगे। अब हम आगे की ओर बढ़ते हैं। चलिए ये अब जो चैप्टर है ये आपका समाप्त हो गया। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो आप इसे लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। इसे अपने दोस्तों में भी।